तो हेलो गाइस कैसे आप लोग आई होप अच्छ होंगे तो दोस्तो आज मैं बात करने वाला हूँ Facebook के तीन ऐसे जवरदस्ट अपडेट के बारे में जी हां दोस्तो आज मैं बात करने वाला हूँ Facebook प्रफाइल के बारे में जी हां दोस्तो कि ये update क्या है, ची एक उपडेट क्या है, दोस्तों आपको कैसे मिलेगा, सबसे पहला जो update है न वो तो sometimes-आप तीन topic पे है, सबसे पहला update है है वो मैं बात करूंगा, यहां कि मोनीटाइजसं सेक्षन के बारे में यानि कि, मोनीटाइजसंस सेक्षन में कुछ बदलाव आये हैं जो कि दूस्तों आगे मैं वीडियो में बताओंगा उसके बाद दूसरा जो अबडेट है वो है दोस्तों करते हैं हेलो दोस्तो मैं भी टूभी वेग आप सभी का वीटेक जोन में स्वाथ करता हूँ चलते हैं मोबाइल स्कीन पर और दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप छोटा सा रिक्वेस्ट है यदि दोस्तों अभी तक आपने में चैनल को सब्सक्राइब नहीं होंगे यह जो है ना यह मेरा प्रोफाइल है यानि कि दोस्तों यहां पे आज फिलाल मैं बात करने वाला हूँ सिर्फ और सिर्फ प्रोफाइल के बारे में यानि कि दोस्तों प्रोफाइल में यहां पे आपको कुछ बदलाव आपको देखने को मिला है जो कि दोस्तों काफ पहला अपडेट की बात करों तो तो यहां पे बात करने वाला हूँ इस होम पेज के वारे में, जी हाध रूसत्तो यहां पे आपको कुछ बदलाव लहां पाई आ ऐगर नहीं यहां पर डेख पाद होंगे कि होम- monetization section में जाके और दोस्तों वहाँ पे reel वाले में जाके बनाने का जबूर है और नहीं दोस्तों यहाँ पे जब आपको reel वाले जब आपको वीडियो मिलता है उस पे click करके और वहाँ से आप camera open करके वीडियो सूट करने का जूबत है यहाँ पर अब आप डिरेक्ट यहीअ से आपको reel डालने का option दे दिया गया है कि दोस्तों यहाँ पर वीडियो सॉट को गाया है। ऐसे दोस्तो आप यहां पे कर सकते हैं दोस्तो यहां से अपकर सकते हैं १िनले सकते हैं यहां से आपम मेंероa connect का टाई वीडियोई कर सकते हैंः दोस्तो आप में यहां से आप यहाँ पर music भी select कर सकते हैं, वो सारे music जो आपके facebook के library में देखने को मिलता है, तो दोस्तों यहाँ से यह हो गया, और दोस्तों यहाँ से आप draft में भी रख सकते हैं, एन दोस्तों यहाँ पर काफी सारे अलग-अलग यहाँ पर आपको effect देखने को मिलने वाला है, इला जवाब है क्योंकि दोस्तों अब आपको यहां पे काफी अंदर तक नहीं जाना होगा सारा चीज आपको रिल के डिकार्डिक यहीं से आपको मिल जाएगा तो दोस्तों यहां पे दो अपडेट आपको समझ में आ गया एक तो दोस्तों इस पे मैं क्लीक कर देता हूँ अब गाइज यहां पे जो अपडेट है वो यहां पे मुझे काफी बेतरीन लगा क्योंकि दोस्तों यहां पे क्या चीज होता था ना पहले आपका जो भी अर्णिंग होता था वो आपके उसी टूल्स में सो करता था जिसके थुरू earning हुआ यानिक दोस्तों यहाँ पे stars, ads on reals, bonuses and in estimates अगर आपको earning देखना है तो सब के यहाँ पे अलग-अलग tools में open करके आपको दिखना होता था कितना earning हो रखा है वरना दोस्तों आपको जाना होता था कहां आपको अपने payout account में जी हां दोस्तों यहाँ पे आपको अपने payout account में आना होता था और दोस्तों यहाँ से आप overview देखते थे अपना balance total earning तो दोस्तों आप जो यहाँ पे यह नया update आया है इसके लिए दोस्तों आपको जो है यह तरह से काफी बहतरीन अपडेट है यानि कि दोस्तों अब यहाँ पे है आपको यहाँ पे अलग अलग यहाँ पे आपको यहाँ पे टूल्स में नहीं जाना होगा earning देखने के लिए और नहीं दोस्तों जाना होगा payout में direct आपको यहीं पे earning आपको सोहने वाली overall जितने भी यहाँ पर monetization tool से earning होती है वो सारे earning आपको यहीं पर दिखने वाली है and दोस्तों यदि आप यहाँ पे see all पे click करते है तो दोस्तों see all पे click करने के बाद यह redirect कर देगा कहाँ पे direct payout में जी हाँ दोस्तों payout के लिए आपको करना क्या होता था payout के लिए आपको यहाँ पे monetization सेक्षन में आके और दोस्तों यहाँ पे payout पे click करना होता था तो दोस्तों यहाँ पे payout history यहाँ पर open हो जाएगा तो I hope आपको यह update काफी अच्छा लगा होगा वो भी दोस्तो profile के regarding क्यूंकि दोस्तो profile पर यह update आया है यह दोस्तो काफी बेहतिरीन update है काफी advantage मिलने वाला है profile creator के लिए तो चली दोस्तो यह update आपको कैसा लगा हमें comment करके जोगर बता है ऐसा ही helpful वीडियो पाने के लिए हमाई चैनल को कर ले सब्सक्राइब और सब्सक्राइब करके वेल आइक